गुड मॉर्निंग स्टूडेंट आज हम लोग चैप्टर नंबर फोर का method for calculation of national income पढ़ेंगे। इस वीडियो में हम लोग ये देखेंगे कि National income के कितने मेथड से कैलकुलेट करने के। तो स्टूडेंट गौर करना, National income का जो मेथड है वो थ्री है। First method is income method, second method is expenditure method and third method is product method. या इसको हम दूसरा नाम दिए हुए हैं वैल्यू एडेड मेथड। मतलब ये दो नाम से जाना जाता है, या तो आप प्रोडक्ट मेथड ही बोल सकते हो या तो वैल्यू एडेड मेथड के नाम से भी जान सकते हो। तो National income कैलकुलेट करने के टोटल कितने मेथड्स हैं? Income method, expenditure method, product method या वैल्यू एडेड मेथड। तो स्टूडेंट ध्यान देखना, यहाँ पर हमने एक चार्ट बनाया हुआ है। इस ये टॉपिक को हम ऑलरेडी प्रीवियस वीडियो में क्लियर कर चुके हैं, circular flow of income. Circular flow of income में हम पहले ही देख चुके हैं कि सर्कुलर फ्लो ऑफ इनकम में टोटल कितने फेज होते थे? थ्री फेज होते थे। पहला फेज का नाम क्या होता था? Production, then second phase is income and third phase is consumption. ठीक है, ये तीन फेजेस होते थे। इस फेजेस को हमने प्रीवियस वीडियो में ऑलरेडी क्लियर कर चुका है। तो ये जो सर्कुलर फ्लो ऑफ इनकम के थ्री फेजेस है, इसी थ्री फेजेस से National income को कैलकुलेट करने का तीन मेथड निकला हुआ है। जैसे कि देखो, इस थ्री फेजेस में ये इनकम था कंज्यूमर के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो इस, इस फेज के पॉइंट ऑफ व्यू से मेथड बना इनकम मेथड। उसके बाद कंजम्पशन कंजम्पशन फेज के पॉइंट ऑफ व्यू से जो है वो बना एक्सपेंडिचर मेथड, और प्रोडक्शन पॉइंट ऑफ व्यू से जो है वो बना National income कैलकुलेट करने का थर्ड मेथड, जिसको बोला गया प्रोडक्ट मेथड या वैल्यू एडेड मेथड। तो ये सर्कुलर फ्लो ऑफ इनकम से ही निकलकर ये तीन मेथड National income कैलकुलेट करने का आया हुआ है। ठीक है, अब स्टूडेंट हम लोग क्या करेंगे, इस वीडियो में हम लोग फर्स्ट मेथड के बारे में पढ़ेंगे कि इनकम मेथड से हम लोग National income कैसे कैलकुलेट करते हैं। तो स्टूडेंट यहाँ गौर करना कि income method, first method income method है National income निकालने का। जब भी National income निकालना हो तो आप गौर करना, जब भी National income निकालना होगा तो हमको निकालना क्या होगा, N N P at F C, मतलब net national product at factor cost. और इसके साथ साथ एक चीज़ ये भी याद रखना कि National income जब हम लोग इनकम मेथड से निकालते हैं तो सिर्फ हम लोग किस तरह के इनकम को ऐड करेंगे इनकम मेथड में National income निकालने के लिए, फैक्टर इनकम। और फैक्टर इनकम के बारे में प्रीवियस वीडियो में हम ऑलरेडी डिस्कस किया हुआ है। ठीक है, तो स्टूडेंट देखो यहाँ पर हमने एक परफॉर्मा लिया हुआ है कि इनकम मेथड से जब भी हम लोग National income कैलकुलेट करते हैं तो इसमें कौन कौन से कंपोनेंट्स ऐड किए जाते हैं। फर्स्ट कंपोनेंट्स लिया जाता है सी ओ ई, इसका फुल फॉर्म है कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉय। ठीक है, उसके बाद है तुम्हारा क्या, ऑपरेटिंग सरप्लस, जिसको शॉर्ट में हम लोग लिखे हुए हैं ओएस, और थर्ड कंपोनेंट्स है mixed income of self employed. ये तीन कंपोनेंट्स जो है जिसको हम ऐड करेंगे तो जब ये टोटल आएगा, इस टोटल को हम लोग बोलेंगे N D P at F C, यानी net domestic product at factor cost. इसको हम लोग डोमेस्टिक इनकम के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। जब N D P at F C मिल जाएगा तो N D P at F C से N N P at F C में कन्वर्ट करने के लिए हमको क्या करना होगा, एन एफ आई ए को ऐड कर देना होगा। तो जब N F I A N D P at F C में ऐड कर दिया जाएगा तो मिलेगा National income, मतलब हम बोल सकते हैं N N P at F C. कभी भी किसी भी मेथड से National income निकालने के लिए बोला जाए तो आपको क्या निकालना होगा, N N P at F C. तो ये प्रोसेस है इनकम मेथड से National income निकालने का। अब स्टूडेंट देखना, यहाँ पर हमने तीन कंपोनेंट्स लिया हुआ था, compensation of employee, operating surplus और mixed income of self employed. अगर मान लेते हैं कि अगर आपके numerical में कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉय नहीं दिया होगा और इसके कंपोनेंट्स दिए होंगे तो उस कंपोनेंट्स को ऐड करके हमको कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉय निकालना होगा। तो देखो यहाँ पर स्टूडेंट गौर करना कि कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉय के कंपोनेंट्स यहाँ पर हमने कितने लिए हुए हैं, फोर कंपोनेंट्स लिए हुए हैं। फर्स्ट कंपोनेंट्स क्या कहा जाता है, wages, wages and salary in cash, payment in kind, employee contribution to social security scheme और रिटायरमेंट पेंशन। ये चार कंपोनेंट्स जो है, ये चारों कंपोनेंट को ऐड करने से हमें क्या मिलता है, सीओई, ठीक है। अगर स्टूडेंट एग्जाम में सीओई भी दिया हुआ है, अगर ये चार में से कोई भी कंपोनेंट्स दिए हुए हैं तो आप सीओई को ही लेना, ये कंपोनेंट को ऐड नहीं करना। क्यों? क्योंकि ये चारों कंपोनेंट ऑलरेडी उस सीओई में इंक्लूड होते हैं। अगर आप फिर से दोबारा उसमें लोगे तो वो डबल काउंटिंग इफेक्ट हो जाता है, ठीक है। फिर से देख लेना, सीओई कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉय में चार कंपोनेंट्स आते हैं, wages and salary in cash. जब एक एम्प्लॉयर एम्प्लॉय को सैलरी और वेजेस कैश के रूप में देता है वो कंपोनेंट कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉय है। पेमेंट इन काइंड, जब एम्प्लॉयर एम्प्लॉय को उनको रेंट फ्री अकोमोडेशन या हाउस रेंट अलाउंसेज ये सारे चीज़ अगर पेमेंट करता है तो वो पेमेंट इन काइंड कहलाता है। Employer contribution to social security scheme, हर कंपनियों में जब एक एम्प्लॉयर यानी कंपनी का मालिक जब एम्प्लॉइयों को जो भी सोशल सिक्योरिटी स्कीम के द्वारा जो कंट्रीब्यूशन करता है वो कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉय में इंक्लूड होता है। और जो भी पेंशन एम्प्लॉय को रिटायरमेंट के बाद दिया जाता है एम्प्लॉयर की तरफ से एम्प्लॉय को, वो भी कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉय का एक पार्ट है। तो ये चार कंपोनेंट को ऐड करने से स्टूडेंट हमें मिलेगा कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉय, ठीक है। अगर, अ, आपके numerical में अगर ये कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉय अगर नहीं दिया होगा तो ये सारे कंपोनेंट्स को ऐड करने से हमें कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉय मिल जाएगा। अब देखते हैं ऑपरेटिंग सरप्लस में क्या क्या आता है। देखो स्टूडेंट, ऑपरेटिंग सरप्लस के कंपोनेंट्स में चार कंपोनेंट्स आते हैं। पहला आता है रेंट, फिर इंटरेस्ट, फिर royalty, and then fourth component is profit.
तो ये चार कंपोनेंट्स को ऐड करने से क्या आएगा? ऑपरेटिंग सरप्लस। अगर स्टूडेंट एग्जाम में आपका दे दिया हो ऑपरेटिंग सरप्लस भी और ये चार कंपोनेंट्स भी अगर दिए हुए होंगे तो गौर करना ये चार कंपोनेंट्स को आप नहीं लोगे जब ऑपरेटिंग सरप्लस दिया हुआ, क्योंकि ऑपरेटिंग सरप्लस में ऑलरेडी ये चार कंपोनेंट इंक्लूड रहते हैं। और स्टूडेंट एक चीज़ यहाँ देखना, ऑपरेटिंग सरप्लस के फोर्थ कंपोनेंट में प्रॉफिट दिया। प्रॉफिट एक्चुअली थ्री कैटेगरी में डिवाइडेड है, डिविडेंड, कॉर्पोरेशन प्रॉफिट और अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट। ये तीनों कंपोनेंट्स को ऐड करने से क्या मिलता है? प्रॉफिट मिलता है। तो कभी भी अगर एक कंपोनेंट्स में अगर प्रॉफिट की जगह अगर ये तीन कंपोनेंट्स दिए हुए हैं तो ये तीनों कंपोनेंट्स को ऐड करने से हमें प्रॉफिट इजिली फाइंड आउट हो जाएगा। और इसका थर्ड कंपोनेंट्स क्या था? थर्ड कंपोनेंट था mixed income of self employed. Mixed income of self employed जो है वो एक तरह का फैक्टर इनकम होता है, एक, एक हाउ, एक फर्म जो है हाउस होल्ड को जो पेमेंट करते हैं। तो ये सारे कंपोनेंट्स हैं National income कैलकुलेट करने के, ठीक है। तो ये सारे कंपोनेंट मतलब compensation of employee, operating surplus, mix income of self employed, जब इसको हम ऐड करेंगे तो हमें क्या मिलेगा? डोमेस्टिक इनकम यानी एनडीपी एट एफसी। और इसमें जब एनएफआई हम ऐड कर देंगे तो हमें क्या मिल जाएगा? National income यानी एनएनपी एट एफसी। अब स्टूडेंट उसके बाद वाले टॉपिक में आप देखना कि एग्जाम में आपसे किसी भी मेथड से कुछ प्रिकॉशंस पूछे जाते हैं। प्रिकॉशंस के मतलब होते हैं कि जब हम लोग National income किसी भी मेथड से कैलकुलेट करेंगे तो हम लोगों को क्या-क्या प्रिकॉशंस लेना होगा, यानी कौन-कौन से आइटम इंक्लूड होंगे उस National income को लेते समय और कौन-कौन से आइटम इंक्लूड नहीं किए जाएंगे, उसे हम लोग बोलते हैं प्रिकॉशंस रिगार्डिंग इनकम मेथड। यानी जब भी इनकम मेथड से हम लोग प्रिकॉशंस, अ, नेशनल, National income निकालेंगे तो हमें क्या-क्या प्रिकॉशंस लेना होगा। देखो स्टूडेंट यहाँ पे हमने सिक्स प्रिकॉशंस लिए हुए हैं। पहला ट्रांसफर इनकम। स्टूडेंट याद रख-, याद करना, अभी हमने यहाँ पे पढ़ा कि हमेशा National income में फैक्टर इनकम ही इंक्लूड होता है, ट्रांसफर इनकम इंक्लूड नहीं होता है। तो इनकम मेथड से कभी भी ट्रांसफर इनकम को हम लोग इंक्लूड नहीं करेंगे। ज-, ट्रांसफर इनकम में क्या हो सकता है? Old age pension, scholarship, pocket allowance are not included. Second क्या है? इलीगल एक्टिविटीज। किसी भी तरह का इलीगल एक्टिविटीज अगर हम करते हैं, उससे जो इनकम अर्न करते हैं वो मेरा National income इंक्लूड नहीं होगा। जैसे थेफ्ट, चोरी करना, गैम्बलिंग करना, ये National income इंक्लूड नहीं होगा। थर्ड है विंडफॉल गेन। विंडफॉल गेन का मतलब ये होता है कि जैसे कि हमारी लॉटरी लगी एक लाख रुपए की, तो वो जो है मेरा National income इंक्लूड नहीं होगा। क्यों? क्योंकि वो एक तरह का फैक्टर इनकम नहीं है, वो एक तरह का ट्रांसफर इनकम है। फोर्थ है commission on sale of second hand goods. जैसे कि देखो मान लेते हैं हमारा एक बाइक है और उस बाइक को हम किसी थर्ड पर्सन के द्वारा सेल आउट कर दिए और उस सेल आउट पे उसे कमीशन हम दे रहे हैं, तो जो सेकेंड हैंड गुड्स पे सेल, सेल करने का जो कमीशन हम एजेंट को देते हैं वो कमीशन सेकेंड हैंड गुड्स का National income इंक्लूड किया जाता है। फिफ्थ है brokerage and sale of share and bond include. जब भी हम किसी कंपनी का शेयर्स या बॉन्ड खरीदते हैं किसी ब्रोकर के थ्रू और जब उसको ब्रोकरेज देते हैं, यानी ब्रो-, उसकी ब्रोकरेज को बोलते हैं दलाली, जब उसको ब्रोकरेज हम देंगे तो वो भी National income इंक्लूड किया जाएगा क्योंकि ये ट्रांसफर इनकम है। इंपोर्टेड ओनर ऑक्यूपाइड है हाउस इंक्लूड। इंपोर्टेड रेंट क्या होता है? अगर एक ऑनर मान लेते हैं अपने ही घर, उसके पास दो रूम है, अगर एक रूम को अगर वो खुद सेल्फ ऑक्यूपाइड करता है, दूसरे रूम को रेंटेड देता है, तो जो रेंटेड रूम दिया हुआ है उससे जो इनकम जनरेट हो रहा है वो इनकम ट्रांसफ़र इनकम है, और वो ट्रांसफ़र इनकम सॉरी वो फैक्टर इनकम है, और वो फैक्टर इनकम National income में इंक्लूड किया जाएगा। तो ये कुछ ऐसे सिक्स प्रिकॉशंस है जिस, जिसको हम लोग National income कैलकुलेट करते समय लेंगे और नहीं लेंगे। तो स्टूडेंट अभी इस वीडियो में हम लोग यही सारा चीज़ हम लोग देखें। अब हम लोग देखते हैं कि National income से एक्चुअली न्यूमेरिकल्स कैसे सॉल्व होता है। National income से न्यूमेरिकल्स कैसे सॉल्व होता है। देखना स्टूडेंट, यहाँ पर हमने एक न्यूमेरिकल खुद से लिया हुआ है कि calculate domestic income and national income. Domestic income मतलब आपको क्या निकालना है, N N P at F C, और National income मतलब क्या निकालना होगा, N N P at F C. ठीक है, तो देखो यहाँ स्टूडेंट हमने लिया हुआ wages ten thousand, rent five thousand, interest four hundred, dividend three thousand, mixed income four hundred, undistributed profit two hundred, social security contribution four hundred, corporate profit tax four hundred और N F I A one thousand. तो फर्स्ट ऑफ ऑल हमको क्या निकालना होगा, डोमेस्टिक इनकम। डोमेस्टिक इनकम का मतलब क्या होता है, N D P at F C. Student पीछे में हमने ऑलरेडी आपको बता चुका है कि पहले जब हम National income income method से निकालेंगे तो पहला हम लोग क्या लेते हैं, C O E, compensation of employee. तो कंपनसेशन ऑफ एम्प्लॉय देखो स्टूडेंट कहीं भी नहीं दिया हुआ है, तो कहीं भी नहीं दिया हुआ तो लेकिन इसके कंपोनेंट्स दिए हुए हैं। क्या क्या दिए हुए हैं, वेजेस, वेजेस गिवन है, और यहाँ पर स्टूडेंट देखना एक दिया हुआ है employer social security scheme contribution, employer social security scheme contribution. ठीक है, तो ये दोनों अमाउंट को जब हम ऐड कर देंगे टेन थाउजेंड और फोर हंड्रेड, तो हमें मिलेगा ten thousand four hundred compensation of employee. अब स्टूडेंट सेकंड कंपोनेंट हम लोग लेते हैं ऑपरेटिंग सरप्लस। ऑपरेटिंग सरप्लस भी देखो स्टूडेंट यहाँ नहीं दिया हुआ, लेकिन उसके कंपोनेंट्स दिए हुए हैं। क्या क्या है, रेंट है, रेंट है, इंटरेस्ट है, डिविडेंड है, अब प्रॉफिट के कंपोनेंट्स दिए हुए undistributed profit and corporation profit tax. ये जितने भी अभी हमने टिक किए क्या क्या, five thousand, four hundred, three hundred, two hundred and four hundred, ये सारे अमाउंट को जब हम ऐड करेंगे तो क्या मिलेगा, ऑपरेटिंग सरप्लस। देखो स्टूडेंट हमने यहाँ लिया हुआ rent plus interest plus dividend plus corporation tax plus undistributed profit, ये सारे अमाउंट को ऐड करेंगे तो टोटल अमाउंट कितना आएगा, नाइन थाउजेंड। ठीक है, उसके बाद, उसके बाद थर्ड कंपोनेंट्स क्या था, मिक्स्ड इनकम। देखो यहाँ मिक्स्ड इनकम कितना दिया हुआ, फोर हंड्रेड, तो मिक्स्ड इनकम को हमने यहाँ पे क्या ले लिया, फोर हंड्रेड रुपीज। अब ये एक C O E plus operating surplus plus mixed income, जब ये तीनों कंपोनेंट्स को हम ऐड करेंगे तो टोटल अमाउंट कितना मिलेगा, नाइनटीन थाउजेंड एट हंड्रेड। ये मेरा क्या निकल के आ गया, N D P at F C. N D P at F C मतलब अभी हमने बताया था प्रीवियस, चार्ट में, किसे हम लोग डोमेस्टिक इनकम ही बोलते हैं। अब इसमें हम लोग N N P at F C निकालने के लिए हम क्या करेंगे? N N P at F C निकालने के लिए हमको N F I A add करना होगा। क्वेश्चन में already N F I A दिया हुआ है तो हमने इसमें एन एफ I A को ऐड कर दिया तो हमें मिल गया N N P at F C twenty thousand eight hundred. ये मेरा निकल गया National income. तो स्टूडेंट, इस वीडियो के द्वारा हम लोग ये देखें कि National income जो है वो एक्चुअली तीन मेथड से निकलता है, income method, expenditure method and value added और प्रोडक्ट मेथड। लेकिन इस वीडियो में हमने अभी फर्स्ट मेथड को देखा है, इनकम मेथड को, कि कैसे National income हम लोग इनकम मेथड से निकालते हैं, कैसे उसका प्रिकॉशंस लेते हैं कि क्या लेंगे उस प्रिकॉशंस में National income में और क्या नहीं लेंगे। और हमने ये भी देखा कि National income में जितने भी कंपोनेंट्स थे, C O E, operating surplus और मिक्स्ड इनकम के, वो उसमें क्या-क्या कंपोनेंट्स आते हैं। Okay student, thank you very much.